हेलो एवरीवन, मैं हूँ गीतिका और ये बहुत ही प्यारा केक, एक ट्रेंडिंग केक जो मैंने अभी बनाया था, रिसेंटली बनाया था एक क्लाइंट के लिए। बहुत ही अच्छी क्लाइंट है मेरी, तो उन्हें एक अर्जेंट में केक चाहिए था। वैसे उनका ऐसा कुछ प्लान नहीं था पार्टी वगैरह का, उनकी बेटी का बर्थडे था और वो कहीं बाहर जा रहे थे, तो उन्होंने मुझे एक दिन पहले ही ऑर्डर दिया और उस दिन मेरे काफ़ी सारे ऑर्डर्स थे, तो मैं लेना नहीं चाहती थी ये ऑर्डर, बट मुझे लेना पड़ा क्योंकि वो मेरे बहुत अच्छे क्लाइंट है, मेरी फ्रेंड भी है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं अपना जो काम है वो ख़त्म करके रात में इसे बेक करके रख दूँगी और नेक्स्ट डे सुबह जल्दी उठ के ये बना दूँगी, क्योंकि संडे मॉर्निंग थी तो संडे वैसे भी बहुत लेज़ी होता है। तो फिर भी मैंने ये कंप्लीट किया। केक चॉकलेट ट्रफल का था और वन के जी का केक था। इसके ऊपर मुझे आ, मैंने जो उनको रेफरेंस में पिक्चर भेजी थी वो ब्लू और वाइट के कॉम्बिनेशन में थी, तो उनकी बेटी थी तो उनके उसके लिए ऑब्वियसली हम पिंक डेकोरेशन करेंगे, पिंक एंड वाइट में। तो यहाँ पे वही मैं कर रही हूँ। अभी हम थोड़ा सा फ्रेश क्रीम को जो है शार्प एजेस में थोड़ा सा कर देंगे, अच्छे से क्लीन करके। जब तक केक एक नीट एंड टाइडी ना दिखे तब तक मज़ा नहीं आता है। तो आप थोड़ा सा गर्म पानी लेकर ज़रूर ट्राई करके देखें इस तरह से स्क्रैपर से। ये स्टील का स्क्रैपर है मेरे पास, प्लास्टिक वाले स्क्रैपर कभी यूज़ ना करें क्योंकि बीच में से क्या कभी क्या होता है वो थोड़े थोड़े से ब्रेक होने लगते हैं या कुछ पार्ट उनका निकलने लगता है, वो केक में भी आ सकता है जो प्लास्टिक वाले स्क्रैपर होते हैं। उससे बेटर है ये जो स्टील वाले हम आ, इसमें यूज़ करते हैं, स्क्रैपर हो गया या स्पैचुला हो गया, पैलेट नाइफ़, तो हम इस स्टील में यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो यहाँ अच्छे से केक को बहुत अच्छे से हमें शार्प एजेस में कर देना है और इसके बाद फिर हम डेकोरेशन करेंगे। थोड़ा सा गर्म पानी ले लेंगे ताकि अच्छे से नीट हो जाए हमारा केक, सब तरफ से प्लेन हो जाए। तो ये बहुत खूबसूरत दिखता है बनने के बाद। तो कभी-कभी ऐसे आ जाते हैं अर्जेंट में ऑर्डर, तो आप चिंता ना करें। जब भी आपको ऐसे ऑर्डर आते हैं तो आप ट्राई कीजिए कि आप ये देखिए कि आपके पास टाइम कितना है। केक बनाने में टाइम नहीं लगता है, बट अगर आप बेकिंग कर रहे हैं तो उसके बाद आपको उसको ठंडा करना पड़ेगा। आपने अगर क्रम कोटिंग करी है तो आपको उसको काफ़ी टाइम देना पड़ेगा फ्रिज में रख कर सेट करने के लिए। उसके पास डेकोरेशन के लिए भी आपके पास काफ़ी टाइम होना चाहिए। डेकोरेशन के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है फ़ोटोग्राफी का और केक को पैक करने का। उसके लिए भी आपको एक अलग से टाइमिंग रखनी होती है क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप फ़ोटोग्राफ्स नहीं लेंगे तो आप कैसे अपने क्लाइंट को, अगले क्लाइंट को आप बताएंगे कि आपने ये केक अभी अभी बनाया था।
और रिसेंट आपके जो भी केक्स हैं, जो भी ट्रेंड में चल रहे हैं, वो केक्स ट्राई कीजिए तो आपको ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। जो क्लाइंट्स हैं वो हमेशा यही चाहते हैं कि अभी नया क्या चल रहा है। जब जैसे हम कभी कपड़े ख़रीदने जाते हैं तो हम जो फैशन में चल रहे हैं वो ज़्यादा पसंद करते हैं देखना। तो ऐसे ही केक्स में होता है। तो जैसे कोई भी ट्रेंडिंग केक आया नया तो वो ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करता है। तो अभी आजकल क्या हो रहा है ना, फॉन्डेंट का काम बहुत कम हो गया है, फॉन्डेंट डेकोरेशन बहुत कम हो गया है, फॉन्डेंट लोगों ने खाना बंद ही कर दिया है। कहना मैं यही कहना चाहूँगी कि लोगों ने बिल्कुल बंद कर दिया है फॉन्डेंट लेना। तो अभी एक बीच में बहुत क्रेज़ आया था कोविड के टाइम, जब लोगों को बहुत पसंद आता था थीम केक, थीम केक, तो उस टाइम फॉन्डेंट का बहुत काम होता था। बट अभी जो केक में है आर्टिफिशियल वर्क ज़्यादा चल रहा है। केक तो होता ही है, उसके साथ साथ जो आइटम्स, जो प्रोडक्ट्स हम यूज़ करते हैं वो काफ़ी सारे जो हैं वो आर्टिफिशियल होते हैं। जैसे फ्लावर्स हो गए या अभी ये बॉल्स, प्लास्टिक के बॉल्स जो चल रहे हैं, फॉक्स बॉल जिसको बोलते हैं, और ये बटरफ्लाइज हो गई, इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आर्टिफिशियल यूज़ हो रही हैं केक में। तो वो देखने में भी सुंदर लगते हैं ऑब्वियसली, और ज़्यादा फॉन्डेंट नहीं रहता तो लोग एंजॉय भी करते हैं, तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पिंक डेकोरेशन कर दिया है फॉल्ट लाइन के साथ, और ये जो मैंने गोल्डन यहाँ पे फ्लेक्स यूज़ किए हैं ये एडिबल हैं, और मैं हमेशा एडिबल ही यूज़ करती हूँ। जो नॉन एडिबल होते हैं वो जो वर्क के साथ आते हैं वो एडिबल नहीं होते हैं। कई लोग वो गोल्डन जो वर्क होता है ना वो यूज़ करते हैं गोल्डन और सिल्वर, बट वो एडिबल नहीं होता है। तो जब भी आप केक ले रहे हैं प्लीज़ मेक श्योर कि वो एडिबल हो, और अगर एडिबल नहीं है तो प्लीज़ उसको हटा कर खाइए। ये जो मैं फ्लेक्स यूज़ किया है मैंने गोल्डन यहाँ पे बॉर्डर पे, ये टोटली एडिबल है। अब यहाँ पे जो ऊपर आप डेकोरेशन देख रहे हैं, ये बॉल्स, फॉक्स बॉल्स, और ये ऊपर कुछ मैंने पीछे लगाए हैं जो, ये सभी डेकोरेशन हमारा जो है आर्टिफिशियल है। तो यहाँ पर हमने जैसा कि पिंक और वाइट का कॉम्बिनेशन था इसमें, तो पिंक और गोल्डन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इसको टच दिया है और बहुत ही सुंदर लग रहा था ये केक बनने के बाद। वीडियो में फिर भी इतना अच्छे से इसकी ये वीडियोग्राफी नहीं हुई है, कलर उतना प्रॉपर दिख कर नहीं आ रहा है, पर ये ट्रस्ट मी ये केक बहुत अच्छा बना था। इस तरह से आप भी ट्राई करके देख सकते हैं। सिंपल है बट बहुत ही खूबसूरत लग रहा था ये केक, सबने बहुत अप्रिशिएट किया और मेरे क्लाइंट को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया कि, कि ये केक, उनकी बेटी को भी बहुत पसंद आया। तो आ, आप चाहें तो इसको एक दो घंटे में आराम से बना सकते हैं। प्राइस मैं सजेस्ट करूँगी कि आप वन के जी के लिए fifteen hundred to sixteen hundred charge कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो सामान लगा है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। आप भी समझ सकते हैं, आप अगर बेकर हैं तो। Thanks for watching my video, bye bye, take care, love you all. अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।